हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं आपका चैनल Share Bazar with Ayush. तो दोस्तों मार्केट्स ने हम कह सकते हैं फ्राइडे के सेशन में बहुत ही बढ़िया मूव दिखाया था। करीबन 186 पॉइंट्स ऊपर चढ़ के Nifty ने क्लोजिंग दी थी। करीबन 0.77% हमको एक दिन में Nifty बढ़ता हुआ नजर आया था। नो डाउट तेज़ी के पीछे की बड़ी वजह थी जिस तरीके से आईटी पैक में तेज़ी हमको देखने को मिली, स्पेसिफिकली लेड बाय टीसीएस। उसके कारण दोस्तों आईटी के अंदर जो तेज़ी हमको नजर आई उसका एक रिएक्शन आपको Nifty पर भी देखने को मिल गया, बिकॉज बाजार को सहारा दिया। लास्ट वीक दोस्तों मार्केट्स ओवरऑल हम कह सकते हैं, अ, 0.73% चलते हुए नजर आए और जो बाजार का बावन हफ्तों का या फिर हम कह सकते हैं ऑल टाइम हाई लगा है वो 24,592 का है, जो बेसिकली हमको फ्राइडे को ही लगता हुआ नजर आया। लेकिन दोस्तों बाजार के बंद होने के बाद कल एक बहुत बड़ी खबर निकल कर आई और वो कहाँ से आई? वो आई दोस्तों अमेरिका से। और जो खबर है वो है दोस्तों यूएस के एक्स प्रेसिडेंट और जो अभी प्रेसिडेंट की पूरी रेस में है और हम कह सकते हैं आगे है, वो है दोस्तों Donald Trump. उनकी खबर निकल कर आई। बेसिकली उनके ऊपर हमला होता हुआ नजर आया और हमला जो था वो यही था कि उन पे गन फायरिंग होती हुई नजर आई और जो, अ, पूरी बुलेट थी वो उनके ईयर के पास से निकलती हुई नजर आई। हम कह सकते हैं बढ़िया है कि जो बुलेट है वो, अ, उनके कान के पास से निकल गई और उनको बहुत ज़्यादा देखिए चोट नहीं आई। नो डाउट कान के पास से, अ, बुलेट निकली। बट जो सबसे बड़ी बात है वो यही है कि दोस्तों यूएस के फॉर्मर प्रेसिडेंट के ऊपर असैसिनेशन अटैम्प्ट हुआ और ये अपने आप में देखिए कोई छोटी बात नहीं है, राइट, आप सब समझते हैं। और ये जो, अ, अटैक है ये बेसिकली पेंसिल्वेनिया में होता हुआ नजर आया। When the shouting took place he was seen clutching his ear and dropping to the ground as Secret Service agents covered him, right. तो आपने वो वीडियो ऑलरेडी देख लिया होगा, वो वीडियो, अ, यहाँ पर मैं चला भी नहीं सकता, लेकिन नो डाउट हम कह सकते हैं वो जो सारी चीज़ें हुई वो अपने आप में बहुत शॉकिंग थी। और ये कह सकते हैं कि देखिए अपने आप में बहुत ज़्यादा विचित्र सी बात है कि जो यूएस है, जो अपने आप में आप कह सकते हैं इतने ज़्यादा सिक्योरिटी वहाँ पर होती है, सीक्रेट सर्विस, अ, जो पूरी एजेंसी है वहाँ पे, वो, वो इसको रोक नहीं पाए। हम कह सकते हैं, अ, क्योंकि वो जो बुलेट है वो उनके पास से निकल गई, बट वो एक दो इंच इधर होती तो आप समझ सकते हैं कि आज खेल हो चुका होता। सो अपने आप में ये बहुत बड़ी बात है जो हुआ है। बट अब इसका असर हमको मार्केट्स पे क्या देखने को मिलेगा, बिकॉज सबसे बड़ी बात तो हमारे लिए वो यही है कि अब इसका इम्पैक्ट मार्केट्स में कल क्या देखने को मिलेगा। सो, ये क्या पहली बार हुआ है कि क्या किसी, अ, यूएस के प्रेसिडेंट के ऊपर या फिर एक्स प्रेसिडेंट के ऊपर गोली चली? तो नहीं, ऐसा नहीं हुआ है, ये पहली बार नहीं हुआ है। पहले एक बार हुआ था ये सब कुछ। कब हुआ था ये दोस्तों? हुआ था जो यूएस के फॉर्मर प्रेसिडेंट जो, अ, थे रोनाल्ड रीगन, उनके साथ ये हुआ था। बहुत सारे ऐसे प्रेसिडेंट के साथ हुआ है, ये अकेले नहीं है, बहुत सारे ऐसे प्रेसिडेंट है यूएस की हिस्ट्री में जिनके ऊपर दोस्तों असैसिनेशन का अटेम्प्ट हुआ है। लेकिन रीगन पे जब हुआ था तब वो भी दोस्तों एक स्पीच दे रहे थे वॉशिंगटन डीसी के अंदर, और बेसिकली, अ, उनके ऊपर भी असैसिनेशन ऐसे हुआ था कि कोई आ रहा था और फिर, अ, उन पर गोली चला दी गई, वो was in the crowd. So Reagan बाद में उससे रिकवर करे, बेसिकली रिकवर तो करे ही करे, लेकिन बाद में जो इलेक्शंस थे वो भी दोस्तों उनके द्वारा जीत लिया गया, बिकॉज नो डाउट वो जिस तरीके से गोलियां चली उसके बाद उनका जिस तरीके से आप कह सकते हैं कमबैक देखने को मिला और नो डाउट एक सहानुभूति जिसको हम कहते हैं, राइट, वो आती हुई नजर आई। और अब माना क्या जा रहा है, माना यही जा रहा है कि दोस्तों ये ही सेम चीज़ जो है वो हमको देखने को मिल सकती है किसके साथ, Donald Trump के साथ। और ये कैसे है, ये आप समझ सकते हैं, ऐसे है कि Trump victory trades to swell after shooting investors से। जी हाँ, यहाँ पर माना क्या जा रहा है, माना यह जा रहा है कि इस शूटिंग के बाद जो ट्रंप की विक्ट्री है, जो उनका इलेक्शंस के अंदर देखिए वो खड़े हैं, तो इनकी विक्ट्री अब मेजरली माना जा रहा है कि पक्का है, बल्कि हम कह सकते हैं जो परसेंटेज है वो भी बहुत ज़्यादा माना जा रहा है, बताऊंगा अभी आपको मैं। बट एक्सपेक्टेशंस क्या है, Saturday shooting at US former president Donald Trump election rally raises his odds of winning back the White House and trades betting on his victory will increase this coming week, investor said on Sunday. So इसका बहुत बड़ा असर हमको पड़ता हुआ नजर आ सकता है मार्केट्स के ऊपर। Before the shooting markets had reacted the prospect of a Trump presidency by pushing the dollar higher and positioning for a steeper US, because no doubt देखिए आपको समझ में आना चाहिए जिनको नहीं पता है, जो फर्स्ट टाइम समझ रहे हैं ऐसे मार्केट्स को, ट्रंप जो है वो बेसिकली प्रो मार्केट माने जाते हैं। प्रो मार्केट मतलब मार्केट के हित में। वो ज़्यादा देखिए ये जो रेट अभी भी हम कह सकते हैं कट नहीं कर रहा है उसके पक्ष में नहीं रहते, बल्कि उन्होंने तो ये भी कह रखा है कि वो जब आ जाएंगे तो वो जेरेमी पॉवेल जो अभी फेड के चेयरमैन है उनको एक्सटेंशन नहीं देंगे। याद रखिएगा उनको एक्सटेंशन ऑलरेडी मिल चुका है और यहाँ से उनको एक्सटेंशन नहीं मिलेगा, इस प्रकार की बातें वो ऑलरेडी कर चुके हैं। सो आप समझ सकते हैं कि वो मार्केट्स में प्रो मार्केट मान जाते हैं। सो अब हम समझ सकते हैं, जैसे मैंने कहा यहाँ पर कि जिस तरीके से आप देख सकते हैं यहाँ पे the first shooting of a US president और major party candidate since 1981 assassination attempt of Republican president Ronald Reagan could upend the November 5 rematch between Republican Trump and President Joe Biden, a Democrat, which has been tight in opinion polls, right? और जैसे मैंने कहा इससे हुआ क्या था, जब रीगन के ऊपर गोली चली थी तो आप समझ सकते हैं वो 22 पॉइंट्स ऊपर चले गए थे in the polls after his assassination attempt. और जो इलेक्शन है वो इस बार भी माना जा रहा है कि एक लैंडस्लाइड होता हुआ नजर आएगा और जो अनसर्टेनिटी है वो बेसिकली अब आपको कम होती हुई नजर आएगी, ये माना जा रहा है। जो चीफ इन्वेस्टमेंट ऑफिसर है वैंटेज पॉइंट एसेट मैनेजमेंट के, वो ऐसा कह रहा है। और मुझे भी ऐसा लगता है कि देखिए जिस तरीके से यहाँ पर ट्रंप के ऊपर गोली चली उसके बाद जिस तरीके से हम कह सकते हैं सबका सपोर्ट मिला, एलन मस्क ने भी दोस्तों यहाँ पर कहा कि वो यहाँ पर ट्रंप के साथ खड़े हैं और इस शूटिंग को कंडेम करते हैं। कंडेम तो चलिए सबने करा, बट उन्होंने ओपनली देखिए अपना कह सकते हैं यहाँ पर जो पूरा समर्थन है वो ट्रंप को यहाँ पर देते हुए नजर आए। और भी बहुत सारे ऐसे हैं जो देखिए ट्रंप को समर्थन देते हुए नजर आ रहे हैं। एंड जैसा मैंने कहा इससे हो क्या रहा है, Trump odds of victory hit all time high on Polymarket after shooting. अब ये एक तरीके से आप कह सकते हैं यहाँ पर बेट्स लगती है और जो बेट है उसके अंदर जो एक्सपेक्टेशंस है कि कितना दोस्तों ये चांसेस है उनके जीतने के, वो कितने हो चुके हैं आप समझ सकते हैं 71%। जी हाँ 70%, ये आप समझ सकते हैं चांसेस के 70% chance he will prevail in November, मतलब यहाँ पर 70% चांसेस है कि वो इलेक्शंस जीतते हुए नज़र आएंगे। ये देखिए इनका ग्राफ है जो ऑलरेडी साठ परसेंट के आसपास चल रहा था, बट जैसे ये हम कह सकते हैं उनके ऊपर हमला हुआ, अब ये सेवेंटी परसेंट से ऊपर चला गया, यानी जो ऑड्स ऑफ विनिंग है वो सेवेंटी परसेंट अब इनके नज़र आ रहे हैं। सब समझ सकते हैं कि यहाँ पर जो बाइडन है उनका जो पूरा ग्राफ है वो और गिरता हुआ नज़र आ गया, और ये सारी चीज़ें जो है वो दिखा रही है कि नो डाउट मार्केट्स के अंदर आपको इसका असर कल तो देखने को मिलेगा, स्पेसिफिकली हमारे मार्केट्स के अंदर, यूएस मार्केट्स में ऑब्वियसली देखने को मिलेगा, बट क्या इंपैक्ट पॉजिटिव आएगा तो chances are quite high, because जैसे मैंने कहा ट्रंप एक प्रो मार्केट माने जाते हैं और इसका असर नो डाउट आपको मार्केट्स में देखने को मिलेगा। इसके कारण हुआ क्या, बिटकॉइन जिसकी हम बात कर सकते हैं जो बेसिकली ट्रेड कर रहा है, तो bitcoin rose about sixty thousand dollar. Another cryptocurrency is gained in market value after Donald Trump defiant response to after an assassination attempt by shooting during his campaign rally increased speculation that his chances of winning the elections has increased. ये दोस्तों ब्लूमबर्ग ने भी रिपोर्ट किया है। सो आप समझ सकते हैं चीज़ें जैसे मैंने कहा अब पक्ष में जाती हुई नजर आ रही है। और जब हमेशा आपको ने कहा कि बाजार को देखिए जिस चीज़ से प्रॉब्लम है वो है अनिश्चितता, यानी कुछ भी अनसर्टेनिटी है वो मार्केट को पसंद नहीं रहती है, मार्केट को डाउट की स्थिति में रहना बहुत अच्छा नहीं लगता है। मार्केट को क्लियर विजन होना बहुत इंपॉर्टेंट है और वो क्लियर विजन जब मार्केट का रहता है तो मार्केट उस पर रिएक्शन भी देता है। तो इसलिए मैंने कहा कि कल आपको मार्केट्स में हो सकता है कि तेज़ी देखने को मिले। और इंडियन मार्केट्स के लिए अच्छी बात क्या है, इंडियन मार्केट्स के लिए देखिए सबसे बढ़िया बात यही है कि Donald Trump जो है वो एंटी चाइना माने जाते हैं, राइट, एंटी चाइना। और हमारे लिए हमेशा एक अच्छी बात रहेगी कि जब भी देखिए कोई एंटी चाइना प्रेसिडेंट बनेगा तो नो डाउट देखिए इंडिया प्लस वन जो मतलब चाइना प्लस वन की जो स्ट्रैटेजी है वो इंडिया के पक्ष में ही जाती हुई नजर आएगी एंड इंडिया के पक्ष में जाती हुई नजर आएगी। तो अगर ट्रंप प्रेसिडेंट बनते हैं तो ये देखिए इंडिया के लिए एक अच्छी बात रहेगी। क्यों रहेगी? रीज़न सिंपल है कि जो टैरिफ्स है, जो यहाँ पर हम कह सकते हैं ड्यूटीज़ है, वो चाइना पे ये ऑब्वियस सी बातें बढ़ाते हुए नजर आएंगे और इसका सीधा बेनिफिट इंडिया को मिलता हुआ नजर आएगा। तो इसलिए मेरे हिसाब से कल इंडियन मार्केट्स के ऊपर नज़र रखनी चाहिए। हो सकता है कि कल दोस्तों Nifty जो है वो चौबीस हज़ार सात सौ पचास तक आपको मूव करता हुआ नजर आ जाए। ये ज़रूर देखने वाली इंटरेस्टिंग बात होगी कि किस तरीके से शुरुआत में कल एशियन मार्केट्स ट्रेड करते हैं, निक्की ट्रेड करता है, चाइना ट्रेड करता है, ये सब देखने वाली बात इंटरेस्टिंग होगी। बट नो डाउट हमारे मार्केट्स में मुझे लगता है कि कल एक अच्छा मूव देखने को मिल सकता है। हो सकता है कि देखिए रैली जो है वो बहुत ज़्यादा भी एक्सटेंड ना होती हुई नजर आए, बट नो डाउट मार्केट्स के अंदर एक अच्छा मूव जो है उसके पीछे का रीज़न आपको समझ में आ गया है, बैकग्राउंड समझ में आ गया है और क्या हो सकता है वो आपको समझ में आ गया है। तो फ्रेंड्स इस Video में इतना ही था। बाकी आप लोग बताइए आपको क्या लगता है क्या होने वाला है कल। इस Video में तो इतना ही था। अगर अच्छा लगा हो तो लाइक करिएगा, चैनल से पहली बार जुड़े सब्सक्राइब करना। Thank you friends for watching this video.